नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो हम बात करेंगे, यदि आप किसी भी कंपनी के रिटेलर हैं तो दोस्तों आपके कस्टमर के लिए बुरी खबर है कि अब रिचार्ज Plan फिर से महंगे होंगे। अब दोस्तों यहाँ पर रिचार्ज महंगे को लेके क्या अपडेट है आज की वीडियो मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करना और मुझे comment करके जरूर बताना कि कंपनियां ये सही कर रही हैं या गलत कर रही है। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे ही दोस्तों आप सभी को पता है कि यहाँ पर दिसंबर ने सभी कंपनियों में रिचार्ज Plan को बढ़ाया था। तो दोस्तों यहाँ पर जो है जब उस दौरान रिचार्ज Plan बढ़ा बढ़ाए गए थे तो यहाँ पर सभी कंपनियों द्वारा जो है ट्राई को जो जो जवाब देना होता है बताया गया था कि भाई हम 5G लॉन्च करने वाले हैं, उसकी तैयारी करने वाले हैं, तो हमें पैसे की आवश्यकता है। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर हर कंपनी के ऊपर किसी के ऊपर ज़्यादा है तो किसी के ऊपर कम है, सभी के ऊपर दोस्तों यहाँ पर कर्जा होता है। तो दोस्तों ऐसे में जो है अब ट्राई सोचती है भाई अब इनको लोन की आवश्यकता पड़ेगी, तो यहाँ पर जो है ट्राई पैसे के मामले में पीछे हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है अब कंपनी जो है थोड़ा सा रिचार्ज Plan को यहाँ पर बढ़ा देती है। अब गाइस यहाँ पर होता क्या है कि मान लीजिए रिचार्ज Plan तो बढ़ गए भाई, यहाँ पर तो वो वाला हाल है, यहाँ पर जो यदि आप किसी डॉक्टर के पास जाते हो कि वो 10 की जगह अगर 12 मांगता है तो यहाँ पर हमको उस डॉक्टर को इतने पैसे देने होते हैं। और बात कर लेते हैं टेलीकॉम ऑपरेटर की, यानी यदि आप एक एयरटेल के रिटेलर हैं या आप एक जियो के रिटेलर हैं या वी के रिटेलर हैं या Bsnl के रिटेलर हैं, यदि पीछे से कंपनी यदि रिचार्ज Plan महंगा कर देती है तो आप यहाँ, यहाँ पर जो है रिटेलर जो है महंगा करके यहाँ पर सेल कर देते हैं और कस्टमर को जो है महंगे रिचार्ज Plan लेने पड़ते हैं। तो दोस्तों दिसंबर में कि बोला गया था कि भाई 5G इंस्ट्रूमेंट जो है हमें खरीदने हैं। दोस्तों वहाँ पर जो है रिचार्ज Plan जो है ढाई सौ से जो है 300 तक पहुँच गए। अब की बार 300 पार। यदि कि दोस्तों यहाँ पर जो है जब 5G लॉन्च हो जाएगा असली वजह तो तब आएगी। यहाँ पहले बोला गया था कि भाई 5G के इंस्ट्रूमेंट खरीदने हैं तो 5G जो है हमें रिचार्ज Plan महंगे करने होंगे जिससे कि हमारे पास पैसा आ जाए। अब इसके बाद इसके बाद जब 5G लॉन्च हो जाए होगा उस दौरान दोस्तों Plan फिर से बढ़ेंगे और यहाँ पर बताया जाएगा ये 5G Plan है। अब गाइस यहाँ पर जी आप समझ लीजिए कि पहले 5G के लिए पैसा और उसके बाद जब 5G लॉन्च होगा उसके बाद पैसा, यानी ये कहिए कि यहाँ पर जो है आपको जो रिचार्ज Plan पड़ेंगे 300 प्लस, यानी 300 आपको 320 या 330 के समथिंग जो है यहाँ पर एक महीने का 5G का इंटरनेट वाला Plan, जैसे कि आपको अब फिलहाल में देख रहे होंगे कि दो सौ निन्यानवे दिखाता है यदि किसी कस्टमर के नंबर पर ऑफर नहीं है, कहीं पर दो सौ उनतालीस भी है। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार जो है अब की बार जो है यदि 5G लॉन्च होता है, दोस्तों यहाँ पर एयरटेल की तरफ से जो आया है जवाब उसमें बताया गया है कि यहाँ पर जो है हमें अपना पर कस्टमर रेवेन्यू दो सौ रुपये तक पहुंचाना है। वहीं दोस्तों वहाँ पर Vi भी काफ़ी ज़्यादा घाटे में घूम रही है, तो दोस्तों यहाँ पर Vi को भी अपना रेवेन्यू बढ़ाना है, तो दोस्तों वो भी जो है अपने रिचार्ज प्लानों में यहाँ पर बढ़ोतरी करेगी। और दोस्तों यहाँ पर जो यदि एक कंपनी अपने रिचार्ज Plan में पैसे बढ़ाती है तो दोस्तों यहाँ पर जो है कोई भी कंपनी पीछे नहीं रहती है। तो यहाँ पर दोस्तों जो है आने वाले कुछ ही दिनों में या कुछ ही महीनों के अंदर अंदर 5G लॉन्च हो जाएगा पूरे भारत के अंदर। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले शुरुआत करेंगे जियो और Airtel. दोस्तों जैसे ही यहाँ पर महंगे होंगे आपके सामने Plan जो है पेश कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों चलिए आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर अब की बार जो है जब भी रिचार्ज Plan बढ़ेंगे तो आपको 300 प्लस का रिचार्ज कराना होगा एक महीने का। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मैं लेता हूँ इजाज़त, मिलेंगे आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।